सो गाइस, जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि कंपनी किसी भी मेजर ओएस अपडेट को प्रोवाइड करने से पहले उसकी टेस्टिंग करती है और अपने फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स को सबसे पहले जो मेजर अपडेट है वो प्रोवाइड किया जाता है। लेकिन अगर उसके बाद भी किसी और स्मार्टफोन की टेस्टिंग चल रही है तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि उस स्मार्टफोन के लिए जो अपडेट होगा वो सबसे पहले रोल आउट कर दिया जाएगा, क्योंकि कंपनी की तरफ से टेस्टिंग के दौरान सभी कुछ कंप्लीट कर लिया जाता है और अपडेट रेडी होने के तुरंत बाद अपडेट जो है वो रोल आउट कर दिया जाता है। सो ऐसे में वो कौन कौन से स्मार्टफोन है सैमसंग के जिन पर सैमसंग ने one U I six Android 14 update की टेस्टिंग स्टार्ट कर दी है। सो आप सभी को पता होगा कि एस ट्वेंटी थ्री सीरीज के स्मार्टफोन्स को तो ये अपडेट सबसे पहले मिलेगा ही, उसकी टेस्टिंग काफी टाइम पहले से सैमसंग ने स्टार्ट कर दी है, लेकिन कुछ और स्मार्टफोन से एस सीरीज और ए सीरीज के जिन पर भी सैमसंग ने one U I six Android 14 update की जो टेस्टिंग है वो स्टार्ट कर दी है। सो अगर आप भी सैमसंग का कोई स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं तो हो सकता है आपका भी स्मार्टफोन इस लिस्ट में हो। तो चलिए बात करते हैं वो कौन कौन से स्मार्टफोन है जिस पर सैमसंग ने one U I six Android 14 update की टेस्टिंग स्टार्ट कर दी है। तो यहाँ पर लिस्ट में है सबसे पहले सैमसंग गैलेक्सी एस ट्वेंटी थ्री तो देखिए है ही, उसके बाद में सैमसंग गैलेक्सी एस ट्वेंटी टू और एस ट्वेंटी वन सीरीज के स्मार्टफोन्स पर सैमसंग ने one you आई 6 की टेस्टिंग स्टार्ट कर दी है। उसके बाद में सैमसंग एस ट्वेंटी वन एफ ई जो काफी पॉपुलर स्मार्टफोन है उस पर भी सैमसंग ने one U I six Android 14 update की जो टेस्टिंग है स्टार्ट कर दी है। उसके बाद में है गैलेक्सी ए सीरीज के A54 जिसे बीटा प्रोग्राम में भी इंक्लूड किया गया है और जब भी इंडिया में एस ट्वेंटी थ्री सीरीज के लिए बीटा प्रोग्राम जो है वो अवेलेबल होगा उसमें A54 भी एलिजिबल होगा बीटा प्रोग्राम के लिए। उसके बाद में यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी A52s और A34 जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया, इन दोनों पर भी सैमसंग ने one U I 6 update की जो टेस्टिंग है वो स्टार्ट कर दी है। और अभी हाल ही में सैमसंग के A52 जो फोर जी वेरिएंट है उसको लेकर भी लेटेस्ट टेस्ट बिल्ड फर्मवेयर निकल कर आया है one U I six Android 14 update का जो आपके सामने है, और इस पर भी सैमसंग ने one U I six Android 14 update की जो टेस्टिंग है वो स्टार्ट कर दी है। तो ये सारे स्मार्टफोन्स हैं जिन्हें सैमसंग के one U I 6 update पर टेस्ट किया जा रहा है और जैसे ही अपडेट इंडिया में रोल आउट होना स्टार्ट होगा ये सारे स्मार्टफोन जो है वो रेडी होंगे अपडेट के रोल आउट के लिए। सो अगर आप भी इन स्मार्टफोन्स में से कोई स्मार्टफोन यूज करें तो आपके लिए काफी अच्छी बात है। तो फिलहाल यही सब कुछ था इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और one U I six Android 14 update को लेकर आगे जैसे ही कोई और डिटेल्स निकल कर आती है किसी भी स्मार्टफोन के लिए तो उसकी वीडियो आपको हमारे यहाँ पर डेफिनेटली से देखने को मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रखना क्योंकि आगे आने वाली वीडियोज आप मिस नहीं करेंगे। सो मैं मिलता हूँ आपसे अगली किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.